Hello and welcome to Telly Talkies. दोस्तों, bigg Boss सीजन 16 के घर के अंदर archana ने की प्रियंका को तंग करने के लिए सारी हदें पार। जी हाँ, archana ने हद कर दी है, लेकिन कमाल की बात तो ये है कि प्रियंका में है सच में कमाल की सहन शक्ति। तभी तो archana की बदतमीजी का प्रियंका ने ऐसा जवाब दिया कि हर कोई हैरान रह गया। आपको भी गर्व होगा सुनकर। क्या कुछ हुआ है, चलिए हम आपको बताएंगे इस रिपोर्ट में Telly Talkies की। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाएं। bigg Boss सीजन 16 के घर के अंदर प्रियंका चाहर चौधरी आधी रात को खाना खा रही थीं और हम आपको बता दें कि प्रियंका मिर्च नहीं खाती हैं। ज़्यादा स्पाइसी खाना प्रियंका की सेहत खराब कर देता है, पर ऐसे में रोटियां प्रियंका के लिए बना रही थी archana, क्योंकि archana की ड्यूटी थी। पर archana ने सारी हदें पार कर दी प्रियंका को परेशान करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, archana ने कहा, अरे इसको ज़्यादा खाना खाना है ना, इसको मेरे हाथ का खाना खाने में दिक्कत होती है, क्योंकि इसके अकॉर्डिंग मुझे तो खाना ठीक से बनाना ही नहीं आता। मैं तो अपने आप को किचन की क्वीन समझती हूँ, लेकिन किचन की असली क्वीन तो ये है। ऐसे में चुपचाप archana किचन एरिया में जब खाना बना रही होती हैं तो प्रियंका के पराठे में इतनी मिर्च भर देती हैं जो कि मामूली से काफ़ी ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा कि एक इंसान के कलेजे को जला दे। उसके बाद archana जानबूझकर ये कहती हैं कि आटा ख़त्म हो गया जो प्रियंका के रूम से आया था, और ये दो रोटियां, ये दो पराठे प्रियंका के आटे के हैं, ये वही खाएगी। जिसके बाद प्रियंका जब खाना खाने बैठती हैं तो प्रियंका पहली ही बाइट लेते ही समझ जाती हैं कि archana ने भर के पराठे में मिर्च डाली है। यहाँ पर कहती हुई नजर आती हैं प्रियंका टीना से कि टीना, पराठे में इतनी मिर्च है कि अगर कोई इंसान खा लेगा तो उसका कलेजा जल जाएगा, और जानबूझकर इस archana ने मेरे खाने में इतनी मिर्च डाली है क्योंकि इसको पता है कि मैं ऐसा खाना नहीं खा सकती। टीना कहती है एक काम कर, छोड़ दे पराठा, फेंक दे। प्रियंका कहती है नहीं, इसकी वजह से मैं अन्न का निरादर तो नहीं करूंगी, कोई बात नहीं, इसको भी दिखाती हूँ मुझ में कितना दम है। जिसके बाद प्रियंका उस पराठे को खा लेती हैं। देखकर टीना के भी होश उड़ जाते हैं, पर खाने के बाद प्रियंका जोर से चिल्लाकर बोलती हैं archana से, ओ मैडम, खा लिया तेरा पराठा, और भी अगर कुछ करना है तो ब्रिंग इट ऑन, मैं पीछे हटने वालों में से नहीं हूँ। और तुझे क्या लगा तू ऐसा पराठा बनाएगी, मुझे खिलाएगी मिर्च वाला, और मैं हार मान लूंगी, खाने को फेंकूंगी, और फिर तू कहेगी मैं खाने को फेंकती हूँ। इतनी बेवकूफ़ अब मैं नहीं रही archana, तेरी हर टैक्टिक्स मैं समझ चुकी हूँ। वेल दोस्तों, क्या कहेंगे आप? कमेंट्स में आप ज़रूर लिख कर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।